हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों आज की इस video में आपको बताने वाला हूं कि आप टर्म फर्स्ट की सीबीएसई में अगर आप पढ़ते हो तो टेंथ क्लास की टर्म फर्स्ट की तैयारी किस तरीके से कर सकते हो कम दिनों में अच्छी तैयारी। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखो दोस्तों, सबसे पहले मुझे हम लोगों को क्या करना होगा, नेक्स्ट फोर्टी फाइव डेज़ का प्लान करना है हम लोगों को। नेक्स्ट फोर्टी फोर्टी फाइव डेज़ में हमको क्या करना है, मैंने जैसे मैथ की बुक है उसमें मैंने कुछ चैप्टर लिखे हुए हैं जो अभी आपके टर्म फर्स्ट में आएंगे। कुछ लेंथी चैप्टर हैं, कुछ हैं इजी चैप्टर। जो लेंथी चैप्टर हैं वो भी मैंने लिखे हुए हैं, जो इजी चैप्टर हैं वो भी लिखे हैं। इजी चैप्टर को आपको कम समय देना है और लेंथी चैप्टर को ज़्यादा समय देना है। इजी चैप्टर में क्या है, जैसे इजी चैप्टर में लिखे हैं real number, probability, area related to circle और फोर्थ है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। लेंथी चैप्टर में है हमारा पॉलिनोमियल, लीनियर इक्वेशन, ट्रायंगल और इंट्रो टू ट्रिग्नोमेट्री। ये हो गए हमारे लेंथी चैप्टर। अब आपको क्या करना है, अब आपको ये देखना है कि किस चीज़ में हमें कम सम कम टाइम देना है और किस चीज़ में हमें ज़्यादा टाइम देना है। तो मैंने इसमें लिखा है इजी में, इजी में हमने क्या लिखा है, जैसे कि अगर मेरी फर्स्ट चैप्टर है रियल नंबर तो उसको मुझे फोर डेज़ देना है और मुझे डेली का वन पॉइंट फाइव आवर यानी कि डेढ़ घंटा हमें डेली का देना है और आपको सिक्स डेज़ तक देना है। वो चीज़ को सिक्स डेज़ तक देंगे, मैक्सिमम सिक्स डेज़ तक आपका कंप्लीट हो जाएगा। ऐसे ही सेकंड चैप्टर में आपको करना है, ऐसे ही थर्ड में प्रोबेबिलिटी में भी ऐसी करना है आपको, area related to circle third है वो उसमें भी वन पॉइंट फाइव आवर मतलब कि आपको डेढ़ घंटा डेली देना ही है। मैथ अगर आपने डेढ़ घंटा लगा दी, चैप्टर आप चार दिन में ख़त्म कर दोगे एक, ये मानना है। तो आप मतलब मैक्सिमम छः मतलब सिक्स डेज़ में आप कंप्लीट कर दोगे। इसके टोटल डेज सिक्सटीन डेज़ हो रहे हैं। अगर अब अगर आप लेंथी की मैं बात करूं, जैसे लेंथी चैप्टर में आपकी मैंने अभी आपको बताया था पॉलिनोमियल, लीनियर इक्वेशन, ट्रायंगल और इंट्रो टू ट्रिग्नोमेट्री, इसमें आपको सेवन डेज देनी होंगी। जैसे कि आपको डेढ़ घंटा तो पढ़ना है, समय आपको नहीं करना है कि मैं आपको बोलूँ कि चार पाँच घंटा कि भाई यूपीएससी की तैयारी थोड़ी ना कर रहे, आपको सिर्फ मैथ की तैयारी करनी है class 10 की। तो आपको क्या करना है, सिर्फ डेढ़ घंटा डेली पढ़ना है। ये आपका नियम होना चाहिए, रूल होना चाहिए कि आपको डेली डेली डेढ़ घंटा पढ़ना है। तो आपको सेवन डेज मतलब कि अगर डेढ़ घंटा पढ़ेंगे और सेवन डेज अगर आपने दे दिए तो आपके टेन पॉइंट फाइव आवर हो रहे हैं मैक्सिमम टेन पॉइंट फाइव आवर। तो इसका टोटल ऐसी सेकंड चैप्टर में आपको करना है। पॉलिनोमियल में भी आपको सेवन डेज देना है, डेढ़ घंटा डेली पढ़ना है। ट्रायंगल में डेढ़ घंटा डेली पढ़ना है, सेवन डेज देना है। और, और जो इंट्रो टू ट्रिग्नोमेट्री है इसमें भी डेढ़ घंटा देना है और सेवन डेज डेली, मतलब सेवन डेज में आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो इसकी जो टोटल डेज बन रहे हैं वो ट्वेंटी एट डेज बन रहे हैं। और अगर हम ट्वेंटी एट और सिक्सटीन को प्लस करें तो फोर्टी सिक्स के करीब हो रहा है, मतलब कि फोर्टी फोर के करीब हो रहा है। तो आपको मतलब क्या करना है, पहले आपको पहली बात तो आपको N C E R T complete करना है टर्म फर्स्ट के लिए। एम सी क्यू जो आएंगे आपको टर्म फर्स्ट के लिए आपको N C E R T complete करना। और मैं आपको एक बुक सजेस्ट करता हूँ, इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आपको डाल दूंगा, वहाँ से आप देखिएगा और उसको परचेज अगर करिएगा, क्योंकि ये एक बहुत ही बढ़िया बुक है, अच्छे राइटरों ने लिखी और आपका इसमें रिड्यूस सिलेबस भी दिया गया है। तो इसमें आपको सिलेबस में कोई दिक्कत नहीं होनी है, इसमें रिड्यूस सिलेबस भी दिया आपको। ये फोर्टी फाइव डेज में मतलब कि फोर्टी फाइव डेज मतलब वही हो रहा है आपके डेढ़ महीना, आपको वन पॉइंट फाइव महीने में आपका ये N C E R T syllabus complete हो जाएगा।
अब उसके बाद क्या करना है, आप नवंबर तक जो समय बचेगा डेढ़ महीने का या वन मंथ का कुछ समय बचेगा, तो उसमें आपको क्या है रिवीजन करना है, उसकी प्रैक्टिस करना है। बुक जो आप मंगा भी लोगे तो उसकी भी प्रैक्टिस आपको करना है कि मतलब कि उसमें जो क्या चीज़ लिखी है, क्योंकि एम सी क्यू क्वेश्चन आपकी बुक में तो दिए नहीं गए, तो आप उसमें हर चैप्टर वाइज उसमें एम सी क्यू क्वेश्चन भी दिए गए, तो उसको आपको तैयारी करना है। और जो लास्ट के डेज बचा उसमें आपको प्रैक्टिस भी कर लेनी है। तो यही कुछ बेसिक थे जो मैंने आपको बताया है इसके रूल्स कि आपको कैसे टर्म फर्स्ट की तैयारी करनी है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिएगा, और चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching my channel.